तो हाई गाईज मैं हूँ इसके समा और आज हम सॉल्फ करें कोर्ट फोर्स एड्यूकेशनल राउंड वन वन जीरो रेटेड फोर डिविशन टू का गजली को प्रें से में 0 और 1 से बना हो और यह ऐसा फॉर्माट में ऊबए यह तो 0 1 0 1 0 1 0 1 मतलब 1 और 0 से बना है तो और उसके बात जिर्द कर रहा है करें हर करें कर रहा है तो यह अन्स्टेवल स्ट्रिंग का एक्जामपल हो गया इससे कुछ आगे क्या दिया है आगे हमें beautiful string का definition दिया है beautiful string किया होता है here तो beautiful string एक ऐसा string है जो आपका 0, 1 और question mark से बना ठीक है 的話 और question mark को हम replace कर सकते हैं 0 और 1 से ठीक है तो मतलब जो हमारा string हो गया है यह हमारा string हो गया अ-डशी ठीक है इसमें 0, 1 और question mark हो जे है question mark को हमें रेप्टलेस करना है या तू 0 या सा 1 से ठीक है और replace करने के बाद अगर हम अच्छे से replace करें और यह जो string है यह अगर unstable string बन गया यानि कि 101010 ऐसा बन गया तो यह string को हम beautiful string कह सकते हैं मतलब अगर beautiful string के example चाहिए तो देखो यह one question mark one ठीक है फिर question mark फिर question mark तो अगर हम इन तीनों question mark को replace करें और ऐसा string बना दे ठीक है तो 10101 ठीक है तो आप यह देखी यह जो string था हमारा replace करने के बाद एक unstable string बन गया है तो यह जो string था ठीक है इसे हम beautiful string कहेंगे तो यह होता है और जरूरी नहीं है कि यह तीनों का तीनों exist करें मतलब 01 question mark जरूरी नहीं कि तीनों का आपको exist करना ही है जैसे कि यह example में दिया हुआ है कि यह देखो सिर्फ 0 भी एक beautiful string भी कहलाता है ठीक है सिर्फ 0 भी आपका यह string हो गया जिसमें कि सिर् beautiful string कहलाएगा ठीक है फिर माल लो ऐसा हो कि 101 यह भी आपका beautiful string कहलाएगा क्योंकि यह पहले से unstable है ठीक है तो यह सारे string भी beautiful string कहलाते है ठीक है तो आप unstable string और beautiful string का concept आप समझ गया है अब आए जानते है question में आगे क्या पूछा है question में हमसे पूछा है कि हमें जो string दिया हुआ as input में ठीक है इसमें कितने सारे ऐसे सब स्रिंग है जो कि continuous है और वह beautiful है ठीक है तो basically हमसे पूछा क्या है कि हमारा string हो गया as ठीक है इसमें जितने वी question मार्क है ठीक है उसे हमें replace करना है और replace करनी के बाद हमारा टोटल कितना ऐसा सब्स्रिंग है जो कि अन्स्टेबल है ठीक है क्वेस्टन हमसे यही पूछना चाह रहा है ठीक है तो अब यहां पर जो दिया हुआ था कि यह जीरो जाथ सिंगल करेक्टर था यह भी हमारा एक अन्सेबल च्रिंग है यह ब्योटिफुल स्ट्रिंग है ठीक है तो मतलब हर इपड़ंगे में भी यह ऐसा संभिन्ग हो गया जिसका लेंदि यह थाई कोषिश करना ठीक है तो अभी मैं जो दिखाऊँगा आप उसको ध्यान से देखना अच्छे से समझने कोषिश करना कि हम तो यह एक string मान लो, unstable string 10101010, यह beautiful string भी इसको कह सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई question mark नहीं है, ठीक है, और क्योंकि unstable condition satisfy कर रहा है, तो यह automatically beautiful string बनी है, तो इसमें कितने सारे हमारे ऐसे sub string है, जो कि beautiful है, यानि कि उसको unstable ही बोल सकते हैं, तो आईए जानते हैं, तो देखो यार, हम पहला जो sub string उसको यहां से start कर सकते हैं, और यहां पर हम खतम कर सकते हैं, ठीक है, होगा न, कि हर जो रहे जो और देखो, आगे बढ़ेंगे, तो यहां तक पहुंचेंगे, तो यहां तक पहुंचेंगे, तो यहां तक पहुंचेंगे अब दो characters है, दोनों characters हमारा unstable string का condition satisfy कर रहा है, तो एक sub swing ऐसा होगा जो कि हम यहां से start किये और यहां पर खतम कर दिये और एक सबस्विंग ऐसा होगा जो कि हम यहां से start किये और यहां पर खतम कर दिये ठीक है यह character आपने पहले की करके रख लिया ठीक है अब यहां जब इसको भी include किये तो यहां से start करके यहां खतम कर सकते हैं यहां से start करके य तो यहां पर खतम करेंगे, एक यहां से start करेंगे, फिर यहां पर खतम करेंगे, फिर यहां से start करेंगे, फिर यहां पर खतम करेंगे, फिर यहां से start करेंगे, फिर यहां पर खतम करेंगे, बिसिकली हम आगे बढ़ रहे हैं, तो हम एंडिंग पॉइंट निकाल रहे हैं, starting point ये starting point है कि यЕing starting point है किये imp各位 हमारा 3 starting point हो गया जाए consume इन प्री हो जाएगा और यहाँ जाए प्लस प्लस प्री धारा कर सकते हैं आज प्लस 4 मतलब इसको include करते ही extra 4 हमारा Hui निया मिल गा जाए हूँ करती है सबस्टिंग नया सबस्टिंग आगए हम आगे बढ़े तो आगे बढ़े तो अब यहां पर पहुंचे ठीक है तो अब देखो अब यह हमारा ending point हो गहा है तो अब निए नए starting point किया क्या होसकता है किया होसकता है किया होसकता है तो total कितना एक two three four five पांच character हैS एक two three seven five नगाला ено hah तब कुछ देख़ रहा है किए सबस्विंग को बढ़ा रहे कहा कहा से नए सब्सट्रिंग सब्सण्रे कर रहे हैं इतने प्लस इतने प्लस ड्स करते हारे तो यह तो हो गए जब हमारे आनगे मतलब ऑन स्टेवल प्लसा एenci स्टिंह कर रहा ठीक है अब मालनों कुछ आई यह पूरा व्य बन टीक है एसा string नए दिख रहा है अब आई यह इसका जानते कि यह कैसे होगा यह देखो यह पूरा पूरा string unstable नहीं है यहाँ पर आके दिक्कत कर रहा है ठीक यह पूरा का पूरा unstable नहीं है लेकिन इसका substring सब तो unstable हो सकता है तो देखो अभी ठीक है तो सबसे पहले वही काम करेंगे जो iterate कर रहे तो पहले जब यहां तक आये तो एक plus 1 होगा ठीक है यह unstable है फिर जब इसको include किया है तो यह क्या हो गया यह हमारा हो गया 10 unstable का satisfy कर रहा है तो plus 2 हो जाएगा जैसे मैंने बताया था एक यहां से start करके यहां करेंगे एक यहां से start करके यहां करेंगे ठीक है तो यह हो गया फिर आगे बढ़ें इसको include किये तो अभी भी unstable का satisfy कर रहा है 10101 ठीक है 101 यह satisfy कर रहा है तो plus 3 करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे तो आगे बढ़े तो अब ये भी है तो अभी भी unstable और satisfied कर रहा है ठीक है यहाँ तो 1010 ठीक है तो plus 4 किये अब देखो अब जैसे आगे बढ़े है तो इसको include किये तो यहाँ पे आके यह हमारा जो unstable वाला था वो condition satisfy अब नहीं कर रहा है ठीक है यह 00 आ कर गया एक साथ तो दिक्कत हो गया तो अब देखो अब हम यहाँ से start करके यहां पे end नहीं कर सकते हैं यहां से start करके यहां पर end कर सकते हैं यह जो single character 0 होगा यह अपने में एक सबस्रिंग होगा ठीक है तो यह unstable रहे यहां से start कर गया है यहां पर end नहीं कर सकते हैं तो इस point पर आते ही हमारे counter था 1,2,3,4,5 वह reset हुझाएगा अब यहां पर आके plus 1 हो गया है दिखा में यह आ जा रहा है तो हमारा counter जो reset हुआ था यानि कि अब हमारा starting point जो first starting point है वह यहां पर आ जाएगा तो अब फिर यहां से होगा तो देखे कि हमारा unstable का satisfy कर रहा है 0 के बाद 1 है तो यहां पर plus 2 कर देंगे फिर आगे बढ़ेंगे इसको include करेंगे तो अब देखे कि 010 है त अभी भी satisfy कर रहा है आप यह 0101 satisfy कर रहा है तो यहां प्लस 4 कर देंगे अब लेकिन यहां पर आते ही 11 होगया तो दिक्कत होगया ठीक है तो फिर reset हो जागा फिर हमारा plus 1 हो जागा तो यह समझमें आहीं रहा कर के कईसे हम कर रहा है तो अब आयए जानते हैं की question mark का हमें क् को 0 से lesk करना है कि question mark को 70 की ठीक है तो बहुत लोग यह चीज़ confuse के होंगे उसमें में हमें या तो 0 ये ऊसरे प्लीयस Mexican करके देखना ह कि。 वह यह कितना कितना हमारा अंसार आ रहा है यहां test case डिया हुआ है । notify स्क्रशियं मारICO धथा testlink वन जीरो ठीक है तो यह पार्ट जो है ठीक है से लेड़ पार्ट इसको हम बंसे रिलेस्क कर रहें से किया हो जाता कि यह जाता है एक यहां कि कुछिशन मार्क वंट हुआ कि यह हैं फोल मुझे कि लॅह पार्ट भी ऑन वी ँदिखू नहीं हुए ऊस्ट से समय रहोंगे तो भाई यह अब आये जानते हैं कि question mark वला में क्या होगा ठीक है तो देखो question mark में क्या होगा कि मानलो यह हमरा test case है ठीक है तो यह one zero one zero ठीक है फिर question mark question mark question mark ठीक है यह ए यहां तक तो देखो one plus two plus three plus यह four तक आजाए ठीक है यहां तक चार क्रेक्ट है तो मतलब one plus four टक आजाएगा इतना तक चलो ठीक है अब question मारको देखो अब यह 0 है तो इसको किस से replace करना है इसको 1 से replace करना है ठीक है उसका इसको 0 से replace करना है उसका इसको 1 से replace करना है ठीक है तो यहां तक गया है तो यह क्या हो जाएगा प्लस 5 हो जाएगा ठीक है प्लस 6 हो जाएगा प्लस 7 हो जाएगा ठीक है ताकि यह continue कर जाए, plus 5, plus 6, plus 7 कर दे, हमें reset नहीं करना पड़ा, ठीक है, यहाँ पहुंचे तो यहाँ भी देखे, भाईया, कि अभी भी हमार continue कर रहा है, reset नहीं करना पड़ा, तो हम इसको ऐसे ही continue मार देंगे, ठीक है, इसको दूसा चेंज नहीं करेंगे, ठीक है, तो यह 8 प्लस 9 प्लस 10 हो जागा यह प्लस 8 प्लस 9 प्लस 10 ठीक है तो ऐसे काम कर जागा ठीक है जब आपका यह async continue कर गया अब आप यह दूसरा test case जानते है जिसमें ऐसे रहा कि 1 0 1 फिर question mark question mark question mark फिर 0 1 0 ठीक है तो इस test case में भईया क्या होगा तो इस test case में देखो यहाँ पर गया है तो यह plus 1 plus 2 plus 3 इतना तो आप समझे रहे होगा ठीक है अब यहाँ पर गया तो देखिए यहाँ 1 है तो यहाँ 0 ठीक है फिर हम प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस 6 इतना ठीक है लेकिन अब यहाँ 00 आ गया है तो हमारा counter जो है यह reset हो जाएगा ठीक है यह हमारा counter reset हो गया तो अब हम यहाँ पर प्लस 1 रखना पड़ेगा ठीक है लेकिन हमारे पास यह यहाँ पर option यह है कि हम यहाँ पर उल्टा भी रख सकते हैं तो हम क्या करेंगे कि यहाँ तक हम ऐसी यहाँ तक हम ऐसी किए question mark 010 ठीक है लेकिन अब यहाँ पर यह हो रहा तो अब क्या करेंगे अब इसको change कर देंगे अब हम क्या करेंगे 101 कर देंगे तो अब देखो कि यह कैसे हो जाएगा अब यहाँ से starting से लेकि इधर तक unstable हो गया है ठीक है तो अब यहाँ से हम कर सकते है ठीक है तो लेकिन हमने क्या किया है कि 4 plus 5 plus 6 तो यहाँ पर हमने add कर दिया था ठीक है 4 plus 5 plus 6 तो हमने add कर दिया था तो इसमें क्या हुआ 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 कि यहाँ से start करके यहाँ पर खतम होने वाला यहाँ से start करके यहाँ पर खतम होने वाला सेम यहाँ से start करके यहाँ खतम होन तो इसको हम दोबारा फिर यहां पर प्लस वन प्लस दू प्लस त्री नहीं कर सकते एक location का हमें एक ही बार आइड करना है लेकिन question mark हम change कर सकते हैं तो अब हम क्या किए कि 101 कर दिया ठीक है तो यह क्या हो तो यह क्या हो गया प्लस फॉर हो जाएगा यह बरह यहां से हुआ है लेकिन हमने हbodust यह होगा यह location का हमने पहले यहं पय् apt अट करकर रख लिया थिक है तो यह हमने प्लस फॉर किया है यह प्लस फसुर क्या है यह प्लस four एपका इस पॉंیंट से इस इस पॉइंट तक झीचार। इस पॉइंट से इस पॉइंट से मतलब शुएंант फॉजिसंस यह फॉइंस 4 फॉइंट से निए फोजुट्ट से ஓं सब्स, इस लिए हैं प्लिए боль प्लस 2 प्लस 3 already included हो रहे हैं ठीक है इसे दोबारा हम add नहीं करने हैं अब क्या करेंगे प्लस 4 करेंगे फिर यहां गया प्लस 5 कर देंगे फिर यहां गया प्लस 6 कर देंगे तो ऐसे करके यह question mark वालग काम करेगा तो भाई यह यह तो हो गया पूरा question का logic ठीक है अब इसको हमें implement करना है कोर्स देखने से पहले आप ngay אih have gfg कोई अगर कोर्स देना चाहते हैं बहुत सारे लाइफ कोर्स सरे या online कोर्स से लाइप पड़या जाता है या online कोर्स सब पूछ सकते हैं online धर रहा तक है अगर कोई कोर्स लीन तो आपको 10% एक्स्ट्रा उफ हो जागा बहुत सारे इंटर्वी प्रिपरेशन के लिए डियसे सीखना हो ठीक है या टेस्स सीरीजी क्यों लेना आप चेक कर सकते हैं यहां पर देखाता हूं इसमें आपको इंटर्शिप का मौकाय मिलेगा और विकली असेस्ट्मेंट भी होता है लाइफटाम आपका एक्सेस भी रहता हर हफ्ते आपको टेस्ट होगा ठीक है यहां देखिए रिकर्शन हो बिटमाजिक हो सर्चिंग हो सॉर्टिंग हो डीपी ह हो ट्री हो सेग्मेंट ट्री हो ठीक है अब सब सीख सकते हैं अब चेक कर सकते हैं इसके समाझ जी अब कुपन यूज यह तो यह जो पहले से 50% है एक्स्ट्र आपको और 10% और अफ होगा ठीक है तो इसका कोट देखना तो आई मैं कोट दिखाता हूं तो देखा विया यह जाएका हो सकता है Aqua स्माज में आ जाएा ठीक है। वह क्या होगा होगा की हम देखो पहले Max 0 Mausing मना ली ऐ छीक है तो इनिशली 0 रहे karşा तो मुण कुछ ऐसा अग्स है की 0 1 0 1 0 1 न है, तो Max 0 यह हम देखे तो यहाँ क्या होगा, कि यह देखे कि भाई यह 0 है, तो Max 0 को प्लस में प्लस में कर दिया और यहाँ पे हमारा जो answer था, इसको हम add कर दिया तो प्लस 1 हो जाएगा, ठीक है अब यहाँ पर आके अब यह सब में नहीं जाएगा अब आके swap हो जागा यह swap हो गया तो अब max1 का value इनिशली 0 था अब swap होने कवाद यह 1 हो गया और max 0 जो था यह हमारा 0 हो गया अब अगला में गया अगला में गया तो देखे कि कि क्या वई यह one है तो अगर one है तो यहांत पर नहीं रहता है और नहीं रहता यहां पर 0 रहता तो क्या होता कि वापस यहां पर जाता और इसका counter reset हो जाता जहां भी हमारा Unaval conditions दिख्कत आए वहां reset हो जाता ही तो वही चीज हो रहा है और यहां पर देखो यह question mark वाला part है तो दोनों को कर रहे हैं जिससे हमारा max answer आ रहा है तो यही चीज हो रहा था ना तो यहां पर क्या हो रहा था यह 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 प्लस 5 प्लस 6 ऐसे आइड करते गए ठीक है तो ऐसी ही आइड होगा 4 104 प्लस 5 प्लस 6 ठीक है यह पर कि च्या होगा कि जब एक सब होगा इसे मं आल लो,иться 3 मांत 2 रहता है यहांपे आता है तो यहांपे हमें परताओं की 0 है अब जैसे ने इस्से 1 मिला है इसे आन गायर के और एक 4 चालबा हुआ तो यही था, तो आशके वीडियों तो भई यह इतना ही, तपले जहने बाद ध्यान के थ्यान मिलते हैं, बाइ बाइ reduce the experts, these are people who have themselves cracked such interviews। In this course, we are going to teach you analysis of algorithms, arrays, searching, sorting, hashing and all other ok for your DSA interview preparation. You will have live classes, assessment tests, practice questions and my detailed pre-recorded videos. कर दूराज बार्ट से तरहतो प्रटेश्ट चार्ट स्कीर स्कीघ लिए, युरिवीर दाब यूर टूर बीजि़ अग्ट ग्यूल्ट इत इंड बार्यू लिए और व्यूपकर टेजिए। आस्केनि अप्रट फ्यू इसुरूबिद तरहते हैं। झाल झाल